Hello physios, welcome back my channel Believe in Therapy. I am Neha and today's we are discuss about of the faradic under pressure. तो आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं under pressure के बारे में। लास्ट का जो वीडियो था उसमें हमने फैरिक फुट बहुत ऑलरेडी डिस्कस कर दिया है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आज के इस वीडियो में जो हम पढ़ेंगे under pressure का जनरल इंट्रोडक्शन, टेक्निक्स क्या क्या करता है, इलेक्ट्रोड का प्लेसमेंट कैसे करना है, क्या पैरामीटर्स है, होम एडवाइस क्या दे सकते हैं, वो ओवरऑल डिस्कस करेंगे। तो ये वीडियो ज़्यादा लॉन्ग नहीं है, आप इजीली इसे समझ सकते हो। Fire under pressure, fire means faradic current and pressure means crepe bandage से एक प्रेशर अप्लाई करके आप जो फ्लूइड है उसे वापस से वीनस रिटर्न कराते हैं। तो इसमें पूरा ट्रीटमेंट में होता क्या है, एक्चुअल में हमारी जो मसल्स होते हैं वो वीक हो जाने की वजह से मीन्स उसमें प्रॉपर कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन नहीं हो पाता। जब कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन प्रॉपर तरीके से नहीं हो पाता तो जो हमारा रिटर्न होता है, जो फ्लूइड होता है वो प्रॉपर रिटर्न नहीं हो पाता है हार्ट तक, जिससे कि वहाँ पे पंपिंग एक्शन नहीं हो पाती। मसल्स भी क्या कॉन्टैक्ट रिलैक्स नहीं हो रही तो वहाँ पे पंपिंग एक्शन भी नहीं हो रहा और फ्लूइड है वो हमारा आगे नहीं बढ़ रहा। जब फ्लूइड हमारा आगे नहीं बढ़ेगा, आगे नहीं जाएगा तो एक ही जगह पे कलेक्ट हो जाएगा। अब एक ही जगह कलेक्ट हो गया तो यहाँ पे एक अडीमा का फॉर्मेशन हो गया, अडीमा फॉर्मेशन हो गया। अब उस अडीमा को हमें हार्ट की ओर वीनस रिटर्न कराना है, तो इसलिए हम यहाँ पे क्या कराएंगे, जो ये जो मसल्स है जिसमें ये अडीमा फॉर्मेशन हुआ है उस मसल्स की एक्टिविटी को बढ़ाएंगे। अब उसकी एक्टिविटी कैसे बढ़ाएगी, मसल्स का एक्टिविटी होती है कॉन्टैक्ट एंड रिलैक्स होना। अब मसल्स को हम बार बार स्टिमुलेशन देंगे जिससे कि मसल्स कॉन्टैक्ट करे और रिलैक्स हो। जैसे ही मसल्स कॉन्टैक्ट होगी हमारा जो फ्लूइड है वो आगे की ओर थोड़ा सा बढ़ेगा, फिर मसल्स कॉन्टैक्ट होगी फिर हमारा जो फ्लूइड है वो आगे बढ़ेगा, जैसे ही मसल्स कॉन्टैक्ट होगी हमारा फ्लूइड है वो आगे बढ़ेगा। तो ऐसे करके फ्लूइड है वो उसका जो रिटर्न वीनस रिटर्न होता है वो हमारे हार्ट तक जाएगा और हार्ट पे पंप होगा, जिससे कि हमारा अडीमा है धीरे धीरे रिलीज़ हो जाएगा। तो ये हम पूरा इसमें ये ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल होता है कि हमें अडीमा को कैसे करना है रिलीज़, ठीक है। तो इसमें हम फर्स्ट जो पॉइंट है हमारा electrical stimulation of the muscles, means को जो मसल्स होती है, जो मसल्स वीक हो गई उस पर हम इलेक्ट्रिकल स्टिमुलेशन देंगे जिससे कि हमारी मसल्स कॉन्टेक्ट करेगी। तो उसके साथ साथ क्या होता है, combined with compression and elevation of the limb, electrical stimulation भी देंगे आप और उसके साथ साथ आप क्या करेंगे, एक कंप्रेशन देंगे। कंप्रेशन जो हम देते हैं बैंडेज से देते हैं। You can see this diagram, यहाँ पे आप थोड़ा सा कंप्रेशन देते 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 सर्कुलर वे में या अकॉर्डिंग टू the patient का जो लिम्ब है उसके अकॉर्डिंग आप बैंडेज करेंगे तो इससे क्या होगा, एक कंप्रेशन पड़ेगा। And elevation of the limb, limb को एलिवेट करेंगे हार्ट के लेवल पे जिससे कि रिटर्न है जो ईजी होने लग जाए एंड जिससे कि increase venous and lymphatic return, so relief oedema. Okay, next is a point.
So next is a techniques. तो टेक्निक्स में क्या है, जैसे कि हम आपको बता चुके हैं, आ, जो भी लिम्ब, आ, जिस लिम्ब में अडीमा हुआ है तो उसे आपको पेशेंट को सजेस्ट करना है कि यहाँ पे आपको उस लिम्ब को थोड़ा सा एलिवेट करके रखना है। आप पिलो का यूज़ कर सकते हो अंडर द, आ, उस एरिया पे, लोकलाइज एरिया पे। तो पोजीशन जो रहेगी एलिवेशन रहेगा लिम्ब का, ग्रेविटी को असिस्ट करेगा जिससे कि हमारा वीनस एंड लिम्फेटिक रिटर्न हो सके, ठीक है। Second point, contraction of many muscles are required. Means, uh, जो जिस एरिया पे अडीमा हुआ है तो वहाँ पे रिक्वायरमेंट है कि यस यहाँ पे कॉन्ट्रैक्शन होना चाहिए। जैसे क-, सपोज एग्जांपल लेते हैं काफ मसल्स है, काफ मसल्स है वहाँ पे, अ, अडीमा फॉर्मेशन हुआ है तो हमारा जो काफ मसल्स है उसे रिक्वायरमेंट है यस कॉन्ट्रैक्शन हो, तो कॉन्ट्रैक्शन कराने के लिए आप इलेक्ट्रिकल स्टिमुलेशन का यूज़ करते हो। तो वहाँ पे आप क्या करेंगे, इलेक्ट्रोड का यूज़ करोगे, वहाँ पे एक्टिव इलेक्ट्रोड और पैसिव इलेक्ट्रोड का यूज़ करोगे, पैड का यूज़ करोगे, जो कि, अ, करने के बाद, यूज़ करने के बाद उस मोटर पॉइंट पे आपने प्लेसमेंट कर दिया एंड उसके बाद क्रैप बैंडेज से उसे आप कवर्ड करेंगे जिससे कि हमारी मसल्स पंप हो सके और उसे प्रेशर भी मिल सके, दोनों चीज़ें हो सके। जैसे कि यहाँ एग्जाम्पल है फॉर द लोअर एक्सट्रीमिटीज़ के लिए one electrode over the calf muscle and other electrode placement plantar aspect of the foot. Okay, तो आपको एक इलेक्ट्रोड है उसको जो प्लेसमेंट करना है वो मसल्स के मोटर पॉइंट पे, जैसा कि हम आपको बता चुके हैं कि जो एक्टिव इलेक्ट्रोड है हमेशा आपकी मसल्स के, अ, बेली जो होती है उसका जो मोटर पॉइंट होता है उस पर आपको प्लेस करना है, जैसे कि डायरेक्ट उसे स्टिमुलस मिल सके। जैसे कि मोटर पॉइंट पे आप, अ, जैसे सपोज यहाँ पे आपकी ये आपकी मसल्स हो गई, मसल्स स्पेंडल, और ये आके नर्व जो है उसे सप्लाई दे रही है, तो आप क्या करें, ये इसका मोटर पॉइंट हो गया, तो जो, अ, इलेक्ट्रिकल स्टिमुलेशन है वो आप यहाँ पे देंगे मोटर पॉइंट पे, जिससे कि इसकी इस नर्व को मिल सके, नर्व जाके आगे स्टिमुलस दे सके मसल्स को और मसल्स हमारी कॉन्टेक्ट हो सके। तो इसीलिए तो कहते हैं कि faradic current जो है उसमें, अ, नर्व और मसल एक दूसरे से इंटैक्ट होनी चाहिए। जब इंटैक्ट होगी मीन्स इनर्वेटेड होंगी तभी आपका faradic currents उसमें, अ, इफेक्ट दे सकेगा। तो हम यहाँ पे नर्व को स्टिमुलस देते हैं, नर्व जाके आगे हमारी मसल्स को कॉन्टेक्ट करने के लिए स्टिमुलस देती है, ठीक है। तो ये एग्जाम्पल आई होप आप समझ गए होंगे। Next example for the upper limbs के लिए, यदि अपर लिम्ब में अडीमा है तो according to the condition patient की यहाँ पे हमने एग्जाम्पल लिया है कि इलेक्ट्रोड का प्लेसमेंट है flexor aspect of the forearm and arm, arm या फोर आर्म में आप इलेक्ट्रोड का प्लेसमेंट करेंगे और जो, अ, पैड होता है पोजीशन उसकी फर्मली होनी चाहिए विद स्ट्रैप इट नेसेसरी है तो, और कॉन्टेक्शन प्रोड्यूस होगा जिससे कि, अ, वहाँ पे मसल्स हमारी कॉन्टेक्ट हो सकेगी और उसे आपको कवर भी करना है। अभी टेक्निक आप समझेंगे आगे।
So next point is a बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये आपका। Then apply an elastic elastic bandage means जैसे ही आपने इलेक्ट्रोड का प्लेसमेंट कर दिया, इलेक्ट्रोड प्लेसमेंट करने के बाद आप जो इलास्टिक बैंडेज होती है, यहाँ पे डायग्राम में देख सकते हैं कि हमने यहाँ पे, यहाँ से डिस्टल टू द प्रॉक्सिमल लेके आ रहे हैं इलास्टिक बैंडेज इस टाइप से। तो इलास्टिक बैंडेज का यूज़ करेंगे आफ्टर प्लेसमेंट के बाद। Starting distally should be firm but not too tight, tight नहीं होनी चाहिए। Avoid gap between the turn on the bandage. आपको यहाँ पे आप बैंडेज को जब टर्न करो तो कोई गैप नहीं होना चाहिए। And bandage increase the pressure on the vessels, जो कि बैंडेज हमारे प्रेशर इंक्रीज करते हैं, जैसे हमने कंप्रेशन बोला था। When the muscles contact and the muscles relax, जैसे ही प्रेशर हम अप्लाई करेंगे और इलेक्ट्रिकल स्टिमुलस भी लग रहा है तो उससे मसल्स कॉन्टैक्ट रिलैक्स हो रही है और बस वेसल्स है उस पर हमारा प्रेशर पड़ रहा है, तो वेसल्स पे प्रेशर पड़ रहा है तो हमारा जो फ्लूइड है वो वापस रिटर्न हो रहा है और कॉन्टैक्ट रिलैक्स भी हो रही है मसल्स तो उसमें भी रिटर्न हो रहा है। तो ये और पेशेंट्स आप वॉलंटरी कॉन्ट्रैक्शन को भी बोल सकते हैं। तो इससे क्या होता है कि हमारे जितना सारा फ्लूइड एक्यूमुलेट हुआ है वो धीरे धीरे जाके हमारे हार्ट की ओर वापस रिटर्न हो जाएगा। अब नेक्स्ट समझते हैं इसका इलेक्ट्रोड जो प्लेसमेंट कैसे करते हैं। तो इलेक्ट्रोड प्लेसमेंट में हमें जैसे बताया एक कैथोड होता है, एक एनोड होता है। तो कैथोड जो होता है उसे हम एक्टिव इलेक्ट्रोड बोलते हैं, जो कि हम हमेशा उस एरिया पे प्लेसमेंट करते हैं जो कि हमारे मसल्स वैली है, उसका जो मोटर पॉइंट है, मोटर पॉइंट पे हमेशा हम कैथोड इलेक्ट्रोड का यूज़ करेंगे। और एनोड का यूज़ आप प्रॉक्सिमली कर सकते हो, प्रॉक्सिमली मतलब जो कि पास में हो उस मसल्स के, वहाँ पे आप उसे यूज़ कर सकते हो। तो फर्स्ट हम समझते हैं लोअर लिम्ब का placement. Active electrode place over the belly of the calf muscles and passive electrode over the sole of the foot. Okay, placement of the upper limb, upper limb का प्लेसमेंट कहाँ होगा? जो एक्टिव इलेक्ट्रोड होगा वहाँ पे होगा जहाँ पे मसल्स को नीड है, रिक्वायर्ड है कॉन्टैक्ट होने की, means flexor aspect of forearm at the junction of proximal one third and distal two third of muscles valley. And जो पैसिव इलेक्ट्रोड है वो आप पाम पे या क्यूबिटल फोसा पे आप प्लेसमेंट कर सकते हैं। तो आपने प्लेसमेंट कर दिया, तो यहाँ पे जो एग्जाम्पल है ये हमारे लोअर लिम्ब का है। Means after placement of electrode, जैसे इलेक्ट्रोड प्लेसमेंट कर दिए तो स्टार्ट करेंगे हम बैंडेजिंग विथ क्रैप बैंडेज से over the area firmly from the metatarsal to the femoral triangle. आप स्टार्ट करेंगे जैसे हमारे काफ मसल्स को आपको स्टिमुलेशन देना है, काफ मसल्स पे आपने एक इलेक्ट्रोड प्लेसमेंट कर दिया, एक इलेक्ट्रोड आपने प्लेसमेंट कर दिया हमारे जो मैट जो फुट होता है, फुट के जो हमारी सरफेस है, प्लांटर सरफेस, उस पर आपने प्लेसमेंट कर दिया। आप क्या करेंगे, आप क्रैप बैंडेज का यूज़ करेंगे तो क्रैप बैंडेज को आप यूज़ करेंगे तो डिस्टल टू द प्रॉक्सिमल चलेगा। डिस्टल टू द प्रॉक्सिमल आप हमारी जो मेटाटार्सल होती है, from the metatarsal to the femoral triangle तक लेके जाएंगे, जिससे कि उसके और थोड़ा सा टाइटली, ज़्यादा टाइट नहीं होना चाहिए, फर्मली होना चाहिए, जिससे कि हमारा जो फ्लूइड है वो वापस हार्ट की ओर आ सके। Winding off means remove the electrode and clean the area with tissue और कॉटन।
Next is parameters. क्या क्या पैरामीटर्स रखे हैं, मीन्स, uh, क्या आप कितनी ड्यूरेशन का टाइम पीरियड होगा, क्या करंट किस टाइप का यूज़ करना है, तो वो आप समझ सकते हैं। मीन्स पैरामीटर्स में oedema due to inflammation, oedema है और इन्फ्लेमेशन के साथ, या oedema due to lack of muscles activity, muscles activity बहुत कम होने की वजह से अडीमा है या इन्फ्लेमेशन की वजह से अडीमा है, तो ये दोनों कंडीशंस होती हैं जो वेरी करती हैं। तो इस टाइप की कंडीशन है तो उसमें जो करंट कैसा यूज़ करेंगे, यहाँ पे प्लेन फैराडे जंप, यहाँ पे सर्ज faradic jump current use करेंगे। मीन्स सर्चिंग करनी है मसल्स एक्टिविटी के लिए, क्योंकि मसल्स के लिए अगर हम प्लेन फैराडे जंप यूज़ करेंगे तो मसल्स हमारी बार बार उससे स्टिमुलस मिलेगा कॉन्टैक्ट होने का, तो मसल्स हमारी बहुत ज़्यादा फटीग हो जाएगी, उसे रिलैक्स होने का टाइम बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। फ्रिक्वेंसी सेम रहेगी 50 टू 100 हर्ट्स। ट्रायंगुलर करंट हमारा फ्लो होगा वो ट्रायंगुलर होगा। ड्यूरेशन भी सेम रहेगी क्योंकि फ्रिक्वें-, फ्रिक्वेंसी और ड्यूरेशन हमारे faradic current की हमेशा सेम ही रहती है। ओ sorry, and on off time ये हमारा कंटिन्यूसली चलता रहेगा और इसमें हमारा, अ, वन टाइम एक मिनट के एक सेकंड के लिए आप इसे ऑन रखेंगे, फिर उसे 2 सेकंड के लिए ऑफ रखेंगे, फिर ऑन करेंगे, फिर ऑफ करेंगे, ऑन करेंगे, ऑफ करेंगे, जिससे कि मसल्स को टाइम मिल जाए। Amplitude comfortable sensory level and second is intensity sufficient होनी चाहिए जब तक कि मसल्स में हमारे एक विजुअली कॉन्टेक्शन देखने को ना मिल जाए, उस टाइम तक आपको इंटेंसिटी रखनी है। Time duration twenty to thirty minutes एक दिन में, ट्वेंटी टू थर्टी मिनट्स एक दिन में। तो ये हमारा हो गया पैरामीटर, मीन्स एक ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल जो होता है उसमें ये पूरा फॉलो करना है और आपको हमेशा याद रखना है। जैसे कि हमने faradic current के स्टार्टिंग में जो प्रैक्टिकल वीडियोस था उसमें समझाया होता कि क्या अपरेटस कैसे आपको प्रिपेयर करनी है, पेशेंट की पोजीशनिंग कैसे रखनी है, पेशेंट से आपको बातचीत करनी है, क्या प्रोसीजर रहेगा, क्या टेक्निक रहेगा, वो सारा कुछ सेम रहेगा faradic current के लिए। तो वो हम ऑलरेडी उस वीडियो में आपको बता चुके हैं, तो प्लीज़ वो ज़रूर जाके देख लीजिएगा, वो वहाँ पे हमने डिस्कस नहीं किया हुआ है। आप होम एडवाइस क्या क्या देंगे, एंकल टो मूवमेंट्स के लिए बोल सकते हैं पेशेंट को, place pillow under the lower limb in supine position, या सेल्फ बैंडेजिंग बोल सकते हैं, काफ मसल्स के आइसोमेट्रिक बोल सकते हैं, जिससे कि मसल्स कॉन्टेक्ट कर सकते हो, ओके, स्ट्रेचिंग करा सकते हो। तो ये सारी चीज़ें आप पेशेंट को बोल सकते हैं कि आप घर पे ऐसे कर सकते हो जिससे कि हमारी मसल्स धीरे धीरे कॉन्टेक्ट करें। जब मसल्स कॉन्टेक्ट करेगी तो जितना सारा फ्लूइड एक्यूमुलेट हुआ वो धीरे धीरे पंप आउट हो जाएगा। तो आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। वीडियो हेल्पफुल है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। कोई भी क्वेरी होती है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। Thank you so much and keep supporting me.